अगला सुवाल बाईयों के सिक्षन से जैसे कि आपने कहा कि हिंदू जो है पक्थर पहाड पानी इन सकी जो इबादत कर रहे हैं मेरे अंदार से इसमें थोड़ी इसी गज़त पहिमी है आज साइंस ते ये मानती है कि जो सॉलेट बेटर है इस फॉर्म अप एनर्जी और वो एनर्जी को हमने खुदा आया बत्तब इन सब चीदों के बीट में जो एनर्जी है वही अल्ला ताला खुदा जो जिस नाम से भी हम भुखा रहे हैं हम उस एनर्जी जिसने इन सब को पै करदे में नुर को देखते हैं और उस नूर की पूझा करते हैं जिसे कहा है कपीर ने कहा है कि अवल अल्ला नूर उपाया कुद्रत बैला एक नूर थे सब जग उप जया कौन भले कं बंदे तो उस नूर को जिसने जहां देखा जब एक हिंदू किसी को नमस्ते करता है तो वो इनसान को नहीं कर रहा वो उसके अंदर बैठे हुए परमात्मा को देखके कहता है कि नमस्ते मैं तुम्हारे आगे जुकता हूँ और वो जवाब में देता है कि नमस्ते जैसे हम इसलाम में कहते हैं कि सलाम वालेकम हम सलामती चाहत तो उसके बाद किसी भाईचारी की जरूरत नहीं रह जाएगी, जो कि पहले जो हिंदू की पुजा है, उसमें कहते हैं कि अंतिरिक्षा है शांती ही, वनस्पता है शांती ही, सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, मतब अंतरिक्ष में तारे भी शांत हों, ज असलाम की, हिंदू धरम की, सिखिजम की, सभी ने हर एक की भलाई और हर एक की शांती, हर एक की भाईचारे की बात की है, अगर इसमें कुछ आपको गैर वाजिब लगे तो मुझे, ने ने भाई साब आउतार सिंग, आपने बहुत एहम सवाल किया, और एक बहतरीन सवाल क के जरीए कुछ लोगों के दिमाग में जो गलत फेमिंग वो भी इंशालला दूर हो जाएंगी, और आपके साथ जो गलत फेमिंग वो भी इंशालला दूर हो जाएंगी, आपने बिल्कुल सही फरमाया, कि हिंदू धरम, हिंदू धरम ने हिंदू हो, हिंदू ये समझते है कि जब पत्तर को पूछते है तो एनरजी आपने साइन्स के बारे में का एनरजी एनरजी है आपके इसमें एनरजी मेरे इसमें में एनरजी के बारे में बिल्कुल मुझे कोई एक्तिलाफ नहीं एक एनरजी है लेकिन ये कहना कि ये एनरजी अल्ला है ये एनर्जी खुदा है, ना कुरान में लिखा है, ना वेद में लिखा है, पॉइंट नमबर बन, ये आपकी गलत फहिमी हैं, कि ये एनर्जी खुदा है, कुरान में लिखा है, कि उसके जैसा कोई नहीं है, ये ही चीज बाइबल में लिखा है, ना कंकर, ना पत्थर, ना मूर्ती, वो ही लिखा है, वेद में, ना तस्रपतिमा अस्ती, उस भगवान का कोई अक्स नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई मूर्ती नहीं, तो ये लिखा है, धार्मिक किताबों में, लेकिन धर्म के मानने वाले, अपनी आसानी के लिए तबदील कर रहे हैं, आप अपना पुराना उसूल, किस तरीके से कमपनी चलना चाहिए, उसूल से चलते आ रही हैं, आपके कोई नहीं मैनेजर आदे उसूल को बदल देते आपके उसूल के खिलाफ काम करते, बोलते क्या, ये और भैतर होएगा, इससे मुनाफ़ा ज़ादा होगा, आपके आपके मैनिजर के उसूल होएगे, इमानदारी को छोड़ो पीसे जाधा कमाने के हैं। आपको जब पता चलेंगा, आपका मैनिजर, आपके उसूल को तोड़ रहा है, बोलेंगा, मालिक, जाधा पैसे मिलेंगे, रिश्वत दो। आप उसे सहमत है आप बोलें ये ज़्यादा पैसे छोड़ो मिलते के नहीं मिलते रिश्वत देना हराम है तो इस तरीके से अल्ला ताला ने बुनियादी बाते कह चुकी है किस तरीके से उस इश्वर की अबादत करना अभी इनसान अपनी गलस फेहमियों में अल्ला ताला खुदा इश्वर की बात छोड़के खुद के तरीके से अबादत करने लगते है और हम क्या कर रहें उस अजीम खुदा को गाली देते है हम कहते हैं कि खुदा ने बेटा जाना अस्तग्फुल्ला हम खुदा को उस मूर्ती में ले आते हैं जब लिखा हुआ है स्वेता सेतर उपनिशद में ज्यजुर्वेद में नाचस्यपती में अस्ती उस इश्वर की प्रतीमा नहीं है हम मूर्ती बनाते हैं मिसाल के तोर पे अगर अगर मैं किसी को मदद करता हूँ और अगर वो शख्स मुझे जानता नहीं जाकिर कैसा दिखता है मिसाल के तोर पे श्रीलंगा में मैं एक स्टूडेंट को मदद करता हूँ रोज 10 जार रुपिय भीचता हूँ उसको पताने जाकिर के साथ क्या करता है वो कॉक्रोज बनाता है कॉक्रोज और रोस सुबा को दिल में कहता है जाकिर शुक्रिया काफी है शुक्रिया नहीं भी कहता है चल जाता था लेकिन मुझे कॉक्रोज बनाया इनसान से कॉक्रोज बनाया मुझे फरक पड़े ना पड़े वो तो बेवकूफ बन रहे ना कैसा बेवकूफ इनसाने मुझे भले फरक ना पड़ा मैं देयालू जाने ना मुझे कौकरूज मैं क्या फरक पड़ा मैं बोलूँ क्या बेवकूफ इंसाने क्या कौकरूज के सामने जुक रहा है तो इसी तरीके से खुदा ने हर मजभी किताब में दिखाया हुआ है किस तरीके से उसकी इबादत करे किस तरीके से उसकी बात माने हम आते हैं और अपने तरीके से सोचने लगते है Energy is God कहा नहीं लिखिला Energy is God आपने बिलकुल आपके सवाल का जवाब खुद आपने दिया आपने एक मिसाल दी कि हिंदू लोग कहते हैं नमस्ते का लफ कि दर से आता है आपको शहत पताएंगा नमस्ते आता है इदम नममे से इदम नममे मतलब मैं आपके सामने जुकता हूँ मैं आपकी अबादत करता हूँ अरब है इदम नममे आप कहना चाहते हैं मैं आपके अंदर इश्वर के अरिबादत करता हूँ. मिसाल के तोर पे वो आदमी चोर है, वो गलत काम कर रहा है, बलातकार कर रहा है. आप उसको इश्वर बोलेंगे? आप इश्वर को इतना घटिया समझ गे? वो बलतकार करने वाले इनसान को बोलते है अब इश्वर है. इस से भाइचार की बड़ेंगी नहीं घटेंगी. वो बलतकार करने वाले को, वो चोर को, वो डाकू को, मैं इश्वर मान रहा हूँ, उसके सामने जुक रहा हूँ. अल्ला को क्यों काली दे रहे, इश्वर को क्यों काली दे रहे, खुदा को क्यों काली दे रहे इसलाम में, इसलाम की भी अपने मिसाल दी, इसलाम में हम कहते असलामु अलैकुम, अल्ला ताला से फर्माते, इस इंसान पे सलामती दे चाहे वो अच्छा इन्सान है तो भी सलामती देने की बात अच्छी है चाहे वो चोर या डाकू हो मैं बोलुगा अस्सलामु आलेकूम मैं कह रहा हूँ या अल्ला या रब या खुदा या इशुवर या बगवान इस डाकू पे रहमत फरमा कुछ बुरी बात है ना मैं अल्ला को गाली दे रहा हूँ उसके लिए दुआ दे रहा हूँ कि तु गलत काम छोड़ और सही रास्ते प्या अगर मैं उसको खुदा मानूगा तो खुश हो जाएगा वहार चुरी करेंगा वहार बलातकार करेंगा कोई भी धर्म ही नहीं सिखाता ये धर्म के मानने वाले अपने खुद की एजास करते है इसे कहते हैं इनोवेशन बिदात जिस तरीके से ने खुदा ने सिखाया है कि उसकी इबादत करें उसी तरीके से हमें करना चाहिए तबदिली लाएंगे हम समझ रहे हैं कि भाई चारा बढ़ेंगा भाई चारा नहीं बढ़ेंगा भाई चारा घटेंगा लेकिन अगर मैं आपसे कहूँगा आउतार सिंग अस्सलाम वालेकुम मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि आप पे सलामती हो आप पे अमन हो आप मुझे बोलो इससे भाई चारा ज्यादा बढ़ेंगा या कहने से भाई मैं आपको इश्वर मानता हूँ और फिर आपकी बात में मानू में फिर अगर आप मुझे बोलेंगे चलो भाई शराप पीने चलो चलो भाई लड़की के साथ रात गुजारेंगे तो मैं क्या बोल गारें मेरे भगवान मुझे बुला रहा है तो ये कहना अस्सलामु आलेकुम मतलब मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि ये इंसान के ओपर सलामती हो अच्छा इंसान पे भी सलामती कहना अच्छी बात है बुरा इंसान पे भी सलामाची के ना अच्छी बाते तो इस तरीके से इसलाम में जो ग्रीटिंग है उससे किसी को नुकसान नहीं होता है ना इट इस हिपोक्रिसी इट इस दे बेस्ट वे अव भाई चारा और कुरान में कहा गया है सुरा निसा में सुरा नंबर चार आएट नंबर च्छी में 86 मतलब अगर कोई आपको सलाम देता है तो आप उस से अच्छा सलाम दो कमस कम उस जैसा क्यूंकि अल्ला ताला हिसाब रखता है मतलब अगर आप السلام deliver क में कहेंगे मुझे मुझे कहना चाहिए अगर आप कहेंगे सलामिल्ल्ल्ल्ण मैं कहूंगा वल को मद्यकृ ना हिए वरकातू और बहतरीन होना चाहिए या कमस कम या क्सा आपकोcido sol नुगर वहालप आपको बहतरीन तो तो कुरान में लिखा है कोई भी आपको सलाम करता है उससे बहतरीन सलाम दो या उससे बहतर ना कर सको कोई का सलाम वालेकुम वरामतुल्य बरकातो कमस कम उतना दो वालेकुम वरामतुल्य बरकातो ये तालिमाते कुरान में इससे भाईचारा बढ़ता है तो गलत तरीके से अबादत करना जो वेज के खिलाफ है, कुरान के खिलाफ है, बाइबल के खिलाफ है, गरंद के खिलाफ है, वो करने से भाईचारा नहीं बढ़ेगा बलके घटेगा तो इसलिए हम ये जाने इश्वर जो हमारा बनाने वाला है हमारा खालिके वो जानता है किस तरीके से उसकी अबादत करना चाहिए वो बहतरी जानता है मिसाल के तोर पर आपको डॉक्टर कोई धवाई देता है कि ये लाल गोली सुबा को लेना हरी गोली दुफेर को लेना आप बोलेंगे छोड़ो हरी लाल मैं नीली गोली खाऊंगा और वो डॉक्टर है वो जानता है तो इसी तरीके से हमारा खालिक हमारा मालिक खुदा है उसकी बात के ओपर अमल करना इसी लिए जो इनसान खुदा की बातों पे अमल करता है उसे कहते है इसलाम मतलब सब्मिट तो जो कोई अल्ला के मताबिक चलता है उसे कहते है परसेन उस सब्मिट सिजव टू गाउड ओप दान से दुकेश्टि